हेलो गाइस, कैसे उम्मीद करता हूँ बड़े होंगे गाइस। ये है 2023 की न्यू Honda SP 125। गाड़ी के अंदर किए हैं कुछ नए बदलाव। गाड़ी का On Road Price क्या है 2023 में, कौन कौन से फीचर्स मिल जाते हैं। अब ये गाड़ी आपको BS6 phase two वाले इंजन के साथ मिलती है। OBD2 sensor आपको इस गाड़ी में दिया जाता है। माइलेज क्या देती है, टॉप स्पीड कितनी है, सारी डिटेल इस वीडियो में देने वाला हूँ, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना। फ्रंट में आपको ग्लॉसी ब्लैक कलर का वाइजर मिलता है जिसपे होंडा की स्टिकरिंग मिलती है। वाइजर के साइड में आपको यहाँ पे ब्लू कलर का काउल मिलता है, इसका हेड काउल। यहाँ पे आपको डुअल स्टिकरिंग मिलती है ग्रे और लेमन ग्रीन कलर, जो कि काफ़ी बेटर लग रहा है। गाड़ी के फ्रंट में आपको फुल स्प्लिट एलईडी हेडलाइट का सेटअप दिया गया है। इसके इंडिकेटर जो है वो आपको थोड़े बहुत फ्लेक्सिबल मिलते हैं, वरना हेलोजन बल्ब के साथ आपको दिए जाते हैं। यहाँ पर नंबर प्लेट के लिए आपको जगह मिल जाती है। गाड़ी का जो मडगार्ड है वो आपको काफ़ी चौड़ा मिल जाता है। ग्लॉसी ब्लू कलर के अंदर आपको ये मडगार्ड दिया गया है। गाड़ी के फ्रंट सस्पेंशन की बात करें तो आपको टेलीस्कोपिक टाइप के यहाँ पे सस्पेंशन मिल जाते हैं। गाड़ी के सस्पेंशन के दोनों साइड में आपको रिफ्लेक्टर भी दिए जाते हैं। ये गाड़ी आपको दो वेरिएंट के अंदर मिलती है, एक डिस्क और ड्रम। ड्रम में आपको 130 mm के ड्रम मिलते हैं फ्रंट में। ये जो आप देख रहे हो ये डिस्क वेरिएंट है, इसमें आपको 240 mm की डिस्क प्लेट दी जाती है फ्रंट में। आपको 80/118 का ट्यूबलेस टायर मिलता है 18 इंच के ब्लैक कलर के अलॉय व्हील के साथ। यहाँ पर आपको कंपनी फिटेड यहाँ पे डुअल लेग गार्ड दिए जाते हैं। लेग गार्ड की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बेटर है। इस गाड़ी में एक कमी लगी मेरे को, वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। यहाँ पे इसके जो फुटरेस्ट हैं वो आपको नॉन एडजस्टेबल मिलते हैं। तो आपको क्या लगता है यहाँ पे एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिलने चाहिए थे या फिर जैसा है वैसा ही ठीक है। बात करें इस गाड़ी के इंजन की, तो इसके अंदर आपको 123.94 सीसी का air cooled four stroke two valve BS6 FI engine दिया जाता है, जिसमें पावर मिलती है आपको 10.8 PS की 7500 RPM पर। इसका जो टॉर्क है वो मिलता है आपको 10.9 NM का 6000 RPM पर। गाड़ी के साइड पैनल पे आपको sp 125 की स्टिकरिंग मिल जाती है। ब्लू कलर की आपको गाड़ी मिलती है जिसके ऊपर आपको थ्री टोन कलर दिए जाते हैं, जिसकी वजह से गाड़ी का लुक काफ़ी ज़्यादा बेटर लग रहा है। इस गाड़ी का जो व्हील बेस है वो आपको एक हज़ार दो सौ पिचासी एम एम का मिल जाता है। इसकी हाइट मिलती है 1103 एम एम की। गाड़ी के फ्यूल टैंक काउल के ऊपर आपको थ्री डी में होंडा की ब्रांडिंग दी जाती है। प्लास्टिक का यूज़ किया है इसके काउल में, जो कि हार्ड प्लास्टिक आपको मिलती है। गाड़ी का जो फ्यूल टैंक है वो आपको 11.2 लीटर का फ्यूल टैंक मिलता है। इसके अंदर आपको E20 की स्टिकरिंग मिलती है। जैसे कि आपको पता होगा 20% एथेनॉल 80% पेट्रोल यूज़ हो रहा है एक अप्रैल से जो भी गाड़ियां लॉन्च हो रही हैं उन गाड़ियों के अंदर। अब चलते हैं हमारे कंफर्ट जोन की तरफ। बात करें इस गाड़ी की सीट की, तो इस गाड़ी में आपको 790 एम एम की सीट हाइट मिल जाती है। सीट के ऊपर अभी जो देख रहे हो आप ये कवर लगा है, जब आप ये गाड़ी लेने जाओगे तो आपको ये कवर एक्सेसरीज के साथ मिलेगा। सीट काउल जो है वो आपको ब्लैक कलर का दिया जाता है, जिसके ऊपर डुअल स्टिकरिंग मिल जाती है आपको ग्रे और लेमन कलर की। इसका ग्रेवल देख सकते हो आप, सिंगल ग्रेवल मिलता है आपको इस गाड़ी के अंदर ग्लॉसी ब्लैक कलर के साथ।
गाड़ी के सस्पेंशन की बात करें तो इसमें आपको रियर में जो सस्पेंशन मिलते हैं वो मिलते हैं हाइड्रोलिक टाइप के, आपको एडजस्टेबल यहाँ पे सस्पेंशन दिए गए हैं रेड कलर के। गाड़ी के रिफाइन इंजन होने की वजह से इसके साइलेंसर की साउंड क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा बेटर हो चुकी है। साइलेंसर के ऊपर आपको एक क्रोम फिनिशिंग में मफलर दिया गया है, सिंगल मफलर मिलता है आपको यहाँ पे। यहाँ पे आपको पैसेंजर फुटरेस्ट जो है वो फोल्डेबल मिलते हैं राउंड शेप में, राइडर फुटरेस्ट आपको फोल्डेबल नहीं मिलते हैं। पीछे वाला जो टायर है वो आपको 180 18 का ट्यूबलेस टायर मिलता है, जिसमें 130 एम एम के आपको ड्रम ब्रेक दिए जाते हैं। पहले आपको यहाँ पे 80 118 का मिलता था, लेकिन अब टायर साइज इंक्रीज कर दिया है यहाँ पे, तो ये कंप्लेंट तो खत्म होती है कस्टमरों की। तो बात करें इसके टेल लाइट की, तो टेल लाइट में कोई भी बदलाव नहीं किया है, वही आपको हेलोजन बल्ब के साथ इसकी टेल लाइट मिलती है। हेलोजन बल्ब के ही इस गाड़ी के अंदर आपको इंडिकेटर दिए जाते हैं। पीछे नंबर प्लेट के लिए जगह मिलती है, एक रिफ्लेक्टर, और नंबर प्लेट के ऊपर आपको एक लाइट का ऑप्शन भी दिया जाता है। गाड़ी की दूसरी साइड में आपको ब्लैक कलर का सीट काउल मिलता है, जिसके ऊपर आपको डुअल स्टिकरिंग मिलती है, लेमन ग्रीन और ग्रे कलर की स्टिकरिंग मिलती है। यहाँ पे आपको लेडी प्लेन के लिए फुटरेस्ट मिल जाते हैं, सारी गार्ड दिया जाता है जो कि कंपनी फिटेड आता है। पीछे जो चेन कवर है आपका, गाड़ी के जो चेन कवर है वो आपको फुली कवर्ड यहाँ पे चेन कवर मिलता है प्लास्टिक के अंदर। चेन कवर के ऊपर मेंशन किया है कि आपको एक बंदा हो या दो बंदे हो, उतने पे रियर में या फ्रंट में कितनी हवा आपको डलवानी चाहिए। यहाँ पे आपको जो पैसेंजर फुटरेस्ट मिलते हैं सिर्फ वही फोल्डेबल मिलते हैं, राइडर फुटरेस्ट आपको फोल्डेबल नहीं मिलते हैं। गाड़ी का सीट पैनल पे आपको सेम वही ब्लू कलर का पैनल जिस पे आपको sp 125 की स्टिकरिंग मिल जाती है, और पेट्रोल टैंक के ऊपर आपको थ्री टोन कलर दिया जाता है। साइड में आपको क्रोम फिनिशिंग में होंडा की ब्रांडिंग दी जाती है। इस गाड़ी का जो कर्व वेट है वो आपको 116 केजी का मिलता है। यहाँ पर आपको 5 स्पीड का गियर बॉक्स दिया जाता है। इस गाड़ी में आपको साइड स्टैंड मेन स्टैंड दोनों दिए जाते हैं। साइड स्टैंड पे इंजन कट ऑफ का सेंसर भी आपको मिलता है। ये जो पार्ट है जिसपे होंडा लिखा है ये आपको प्लास्टिक में दिया जाता है इंजन के ऊपर। यहाँ पे आपको ब्लैक कलर का हैंडल बार, हैंडल बार के ऊपर होंडा की ब्रांडिंग, इंडिकेटर का स्विच मिल जाता है, हॉर्न का स्विच मिल जाता है और एक पासिंग का स्विच मिलता है आपको लेफ्ट साइड में। राइट में आपको इंजन किल स्विच और सेल्फ का स्विच दिया जाता है। बात करें इसके मीटर की तो फुल्ली डिजिटल मीटर कंसोल आपको यहाँ पे मिल जाता है, जिसके साइड में आप देखेंगे दो बटन है ब्लैक कलर के, उससे आप इसकी स्क्रीन को कंट्रोल कर सकते हो। गाड़ी के अंदर आपको यहाँ पे फ्यूल गेज मिलता है, स्पीडोमीटर मिल जाता है, गियर शिफ्ट इंडिकेटर मिल जाता है, क्लॉक का ऑप्शन मिलता है इसमें आपको। इसके अंदर आपको साइड स्टैंड की वार्निंग भी दी जाती है, टर्न इंडिकेटर मिल जाता है, न्यूट्रल की लाइट मिलती है। आप इसमें गाड़ी का रियल माइलेज भी चेक कर सकते हो गाड़ी चलाते वक्त कि आपने कितने किलोमीटर गाड़ी चलाई है, उस हिसाब से ये गाड़ी आपको माइलेज भी स्क्रीन पे शो कर देगी। इस गाड़ी की जो टॉप स्पीड है वो आपको 107 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड है। इसके अंदर आपको हेडलाइट और साइड इंडिकेटर की लाइट भी दी जाती है। तो बात करें इस गाड़ी के प्राइस की, जैसा कि एक डिस्क वेरिएंट प्राइस है, इसका जो एक्स शोरूम है वो है एटी नाइन थाउजेंड सात सौ तीन रुपये, नवासी हज़ार सात सौ तीन रुपये इसका एक्स शोरूम प्राइस है।
इसका जो On Road Price है वो है एक लाख पाँच हज़ार एक सौ आठ रुपये। अगर आप ड्रम वेरिएंट में ये गाड़ी लेते हो तो इसका एक्स शोरूम प्राइस है पिचासी हज़ार सात सौ तीन रुपये और इसका On Road Price है एक लाख आठ सौ रुपये अगर ये गाड़ी लेते हो तो आप ड्रम वेरिएंट में। तो गाड़ी और गाड़ी के फीचर्स आपको कैसे लगे कमेंट करके ज़रूर बताना, और गाड़ी को लेके आपकी क्या राय है, गाड़ी से रिलेटेड कोई सवाल हो तो कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हो, उसका रिप्लाई मैं हंड्रेड परसेंट देने वाला हूँ। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि ऐसी वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। तो गाइज़ लेते हैं अलविदा, मिलते हैं अगली वीडियो में। टेक केयर, जय हिंद।